हेलो गाइस, तो आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि BA में बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा, कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हम लें जिससे हमारा फ्यूचर बेटर हो सकता है। अगर आप क्लास 12 में आर्ट्स लिया था आपने, या फिर आपने आर्ट्स नहीं लिया था फिर भी आप BA में आना चाहते हैं, तो आपके लिए बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है आपके लिए। तो सबसे पहली बात यह है ना कि BA में आपका बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होगा, इसके लिए हमें जानने की जरूरत है कि हमारा टारगेट क्या है, हम जिंदगी में आगे करना क्या चाहते हैं, हम BA क्यों कर रहे हैं, BA करने के पीछे हमारा रीजन क्या है, BA के बाद हमें क्या करना है। ये सारी चीजें कहीं ना कहीं मिल करके आपके लिए बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज करने में हेल्प करेंगी। जैसे कि आपका टारगेट हो सकता है कि मुझे टीचर बनना है, अब सब्जेक्ट बताओ कि कौन सा सब्जेक्ट बेटर होगा जिसमें टीचिंग की अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है। हो सकता है आपको आईएएस या आईपीएस का एग्जाम क्रैक करना है एंड आप चाहते हो कि ग्रेजुएशन में कर लूं BA से आर्ट्स से, जिससे मुझे एग्जामिनेशन के लिए तैयारी करने के लिए टाइम मिल जाए यूपीएससी के लिए। हो सकता है आप कह रहे हो कि मुझे, आ, जो है ग्रेजुएशन करते करते डिप्लोमा भी कोई करना है, फिर मेरे लिए सब्जेक्ट क्या होगा। अगर आप कह रहे हो कि नहीं नहीं मुझे जल्दी से जल्दी जॉब करना है, बैंक में जॉब करना है, जो एसएससी के एग्जाम्स निकलते हैं, सीएचएसएल, उन सब में जॉब करना है, तो मेरे लिए बेस्ट सब्जेक्ट क्या होगा। या मुझे नहीं नहीं यार मुझे कुछ नहीं है, मेरे मम्मी पापा ने पैसा भर दिया, बोल रहे हैं यार तुझे पढ़ना है तुझे ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, तो मेरे लिए ईजी वाला सब्जेक्ट बता दो कि क्या चीज़ है। तो डिपेंड करेगा कि आपके लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा बेटर हो सकता है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। BA से रिलेटेड या BA में आने पे आपके माइंड में जो भी क्वेश्चंस आते हैं ना, वो सारा कुछ मैं सॉल्व करके दूंगा आपको। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके। तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप आ रहे हो ग्रेजुएशन करने के लिए आर्ट्स सब्जेक्ट में एंड आपके माइंड में ये चीज आ रही है कि यार मुझे टीचर बनना है, मुझे टीचिंग लाइन में जाना है, तो मेरे लिए बेस्ट सब्जेक्ट क्या हो सकता है। तो देखो, टीचिंग लाइन में अगर आपको जाना है तो बेस्ट सब्जेक्ट क्या हो सकता है, उसके लिए आपको जानना पड़ेगा कि यार मुझे ग्रे-, अ, गवर्नमेंट जॉब करनी है या प्राइवेट ही करनी है। तो जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जिसके टीचर की डिमांड ज़्यादा है, क्योंकि जिस सब्जेक्ट को पढ़ने वाले लोग ज़्यादा होंगे उस सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए टीचर्स की डिमांड भी उतनी ही होगी। तो सबसे ज़्यादा जिस टीचर की डिमांड होती है ना, वो होता है आपका इंग्लिश का टीचर। क्या? इंग्लिश का। अगर आपको टीचिंग में जाना है तो इंग्लिश को चूज कर सकते हो आप, हिंदी को चूज कर सकते हो आप, हिस्ट्री चूज कर सकते हो आप, संस्कृत चूज कर सकते हो आप, geography चूज कर सकते हो, Economics चूज कर सकते हो, Political science चूज कर सकते हो। ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट हैं जो टीचिंग लाइन में ज्यादा डिमांड में रहते हैं। वैसे तो BA में अगर आप देखोगे ना तो 20 प्लस Subjects हैं, बट मेनली जो सब्जेक्ट लोग यूज में लाते हैं, ले-, लोग काम में लाते हैं, लोग ज्यादातर चूज करते हैं ना, वो यही 10-12 सब्जेक्ट जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ना, English, Hindi, history, philosophy, psychology, home science, Sanskrit, sociology, journalism, mass communication, political science, physical education, public administration, geography, economics, यही कु-, कुछ जो 10-12 Subjects हैं ना, इन्हीं के कॉम्बिनेशन में ही लोग यूज करते हैं, ज्यादातर, अ, काम करते हैं। तो आपको ये चीज देखना है कि इनमें से भी जो टॉप के टीचिंग स्किल्स से रिगार्डिंग अगर आपके, आपको जाना है तो इनमें से कोई चूज कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अगर आपको टीचर बनना है किसी सब्जेक्ट का तो आपके लिए क्या बेस्ट हो सकता है कि आप टीचिंग में जाने के लिए आपको ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, उसी से पोस्ट ग्रेजुएशन भी करना पड़ेगा, बीएड करना पड़ेगा, तब जाकर के आप क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाने के काबिल होंगे। तो आपको वो चीज़ चूज करते समय केवल मेरे सजेशंस को ध्यान में नहीं रखना है, आपको ये देखना है कि आपका इंटरेस्ट किसमें है, क्योंकि टीचर हर एक सब्जेक्ट की ज़रूरत है, बट कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिनमें टीचर की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, कुछ में होता है जिनमें नहीं होती उतनी रिक्वायरमेंट। तो आपको वो चीज़ भी कंसीडर करना है और आपका इंटरेस्ट भी कंसीडर करना है कि मेरा इंटरेस्ट किसमें है, मैं किस चीज़ में ज़्यादा बेटर कर सकता हूँ। और टीचर होना इज़ ए ग्रेट थिंग कि आप टीचर बन रहे हो, उसके लिए आपके पास नॉलेज होनी ज़रूरी है, उसके लिए आपके पास एग्जीक्यूशन होना ज़रूरी है। तो किस सब्जेक्ट में आपकी पकड़ ज़्यादा है जिसमें आप परफेक्ट हो सको, वो टीचर के लिए आप बेस्ट ऑप्शन होता है। तो देखो, इनमें से कोई भी सब्जेक्ट आप चूज कर लो, कोई भी सब्जेक्ट जब भी अगर आप टीचर के लिए चूज कर रहे हो ना, तो मेरी एक सलाह हमेशा मानना कि आप ऑनर्स करना, प्रोग्राम मत करना। प्रोग्राम में क्या होगा, आपको तीन सब्जेक्ट चूज करने पड़ेंगे। तीन सब्जेक्ट आप फर्स्ट ईयर में पढ़ोगे, तीन सब्जेक्ट सेकंड ईयर में पढ़ोगे, दो सब्जेक्ट आप जाकर के थर्ड ईयर में पढ़ोगे, उसके बाद भी आपको मास्टर्स करना पड़ेगा एक सब्जेक्ट से। तो बेटर क्या है इसमें कि अगर आपको मान लें इंग्लिश का टीचर बनना है, तो इंग्लिश का टीचर बनने के लिए आप क्या करोगे, इंग्लिश से ही आप ग्रेजुएशन करोगे, इंग्लिश से ही मास्टर्स करोगे, फिर बीएड करोगे, आप एक बेहतर टीचर बनोगे क्योंकि आपको केवल एक ही सब्जेक्ट पर पूरा फोकस करना होगा। ओके, तो ये कुछ सब्जेक्ट्स हैं, English, Hindi, history, Sanskrit, economics, geography, जिनकी डिमांड ज्यादा है, Political science इनकी डिमांड ज्यादा है एज ए टीचर। तो ये सब्जेक्ट्स आप एज ए टीचर चूज कर सकते हो। अगर आपको कहना है कि नहीं नहीं मैं तो ग्रेजुएशन कर रहा हूं और मुझे आईएएस या आईपीएस के एग्जाम्स देने हैं, मुझे यूपीएससी के लिए प्रिपरेशन करनी है, तो मेरे लिए बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, मुझे कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। तो देखो, अगर आप यूपीएससी को चूज कर रहे हो ना, तो आपको एक सब्जेक्ट तो ये चीज कंपलसरी ले लेना चाहिए, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। मतलब अगर आप कर रहे हो तो आपको फिर BA प्रोग्राम ही करना चाहिए। अगर आप आईएएस एंड आईपीएस के लिए जा रहे हो, आपको ऑनर्स लेने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको पहला चूज होना चाहिए आपका क्या, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, क्योंकि आप जब भी यूपीएससी के एग्जाम्स दोगे या यूपीएससी में आपके प्रीलिम्स हो, मेंस हो, इंटरव्यू हो, public administration is the most important thing जो आपको सीखनी है। तो ये सब्जेक्ट आपके लिए होना चाहिए। दूसरा सब्जेक्ट आपका हो सकता है इंग्लिश। इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ये आपका मतलब चाहे आप प्रीलिम्स दे रहे हैं, मेंस दे रहे हैं, इंटरव्यू, कहीं ना कहीं इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है। और तीसरा सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हो History को एज ए सब्जेक्ट या फिर geography को। History या geography में एक चूज कर लीजिए और एक इंग्लिश और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। ये बेस्ट कॉम्बिनेशन हो सकता है अगर आप आईएएस एंड आईपीएस के लिए जा रहे हो, क्योंकि आईएएस एंड आईपीएस में history, geography, English, public administration ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो अगर आप आईएएस एंड आईपीएस के बारे में सोच रहे हैं, आपके माइंड में वो चीज आ रहा है, तो इस कॉम्बिनेशन के साथ आप जा सकते हो। ओके, अगर आप सोच रहे हो मुझे यार अंडर ग्रेजुएशन कर रहा हूं, मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूं, मुझे डिप्लोमा भी साथ साथ करनी है, तो ज़्यादा फोकस तो नहीं हो पाएगा इस चीज़ पे, बट मुझे पढ़ाई भी करनी है यार, तो आ, क्या हेल्पफुल हो सकता है मेरे लिए। तो देखो, अगर आप ये चीज़ें कर रहे हो ना, अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हो, ग्रेजुएशन कर रहे हो डिप्लोमा के साथ ना, तो आपके लिए बेस्ट सब्जेक्ट हो सकता है क्या, इंग्लिश। इंग्लिश तो मतलब हर एक टाइम पे बेस्ट है। अगर आपको ज़्यादा टाइम नहीं देना है तो इंग्लिश को आप स्किप कर सकते हो। आप उसमें ले सकते हो होम साइंस ले सकते हो अगर आप लड़की हो तो, आप फिजिकल Education ले सकते हो, Political science ले सकते हो। क्या क्या हो गया? होम साइंस अगर आप लड़की हैं तो, लड़के हैं तो आप History भी ले सकते हो, इजी सब्जेक्ट हो, हो जाएगा आपका। फिजिकल Education, Political science ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। आप इनके जगह पे आप geography भी ले सकते हो, ये भी काफ़ी डिमांड में रहता है। तो geography, physical education, political science, home science, इनमें मिक्स करके ले सकते हो। अगर आप लड़की हैं तो होम साइंस आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन साउंड करेगा। तो डिप्लोमा के साथ आप कर रहे हैं तो ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हो। अगर आपको जाना है कि यार मुझे जॉब चाहिए, मुझे ग्रेजुएशन करते करते मुझे ऐसे स्टेज पे जाना है, तैयारी करते रहनी है अपनी कि मुझे जॉब चाहिए। अब आप जितने भी जॉब्स के देख लो, चाहे बैंक के जॉब्स के देख लो, आप एसएससी के जॉब्स के बारे में देख लो, या जो भी स्टेट गवर्नमेंट के जॉब्स निकलते हैं ना, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट क्या होता है? इसमें सब्जेक्ट होता है आपका इंग्लिश। जो जो टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंट्रेंस एग्जाम में, इंग्लिश हो, हो गया आपका, मैथ हो गया आपका, करंट अफेयर्स होते हैं, एंड आपका होता है क्या, रीजनिंग। यही चार Subjects होते हैं। अब आप BA कर रहे हो तो आपके पास ज्यादा मैक्सिमम सब्जेक्ट के ऑप्शंस कौन-कौन से हैं, तो सब्जेक्ट के ऑप्शंस देख सकते हो। इसमें से एक इंग्लिश सब्जेक्ट का ऑप्शन हो सकता है, इससे तो आप छोड़ ही नहीं सकते हो। इंग्लिश हर जगह पर इंपॉर्टेंट है तो इंग्लिश आपको लेनी चाहिए। इसके बाद देखो रीजनिंग और मैथ तो नहीं आ रहा है BA में, तो ये जो करंट अफेयर्स है ना, आप करंट अफेयर्स कहाँ से आते हैं? करंट अफेयर आ जाएगा आपकी History से करंट अफेयर्स आते हैं। करंट अफेयर्स कहाँ से आते हैं? आपकी geography से करंट अफेयर्स आते हैं, Political science से करंट अफेयर्स आते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि आप जल्दी से जॉब के लिए जाओ और उसमें आपके एग्जामिनेशन के लिए बेस्ट ऑप्शंस क्या हो सकते हैं, तो इंग्लिश ले लीजिए, geography ले लीजिए, Political science ले लीजिए, या फिर geography की जगह पे आप History ले सकते हो। ये कॉम्बिनेशन बेस्ट कॉम्बिनेशन हो सकता है अगर आप जॉब के प्रिपरेशन के लिए जा रहे हो, जॉब की तैयारी के साथ साथ आप अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हो ना, तो ये बेस्ट कॉम्बिनेशन हो सकता है जो कि आपके इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि मुझे ये चीजें क्रैक करनी है तो इसमें काफी हेल्प मिल जाएगा इन चीजों से। ओके, इसके बाद आते हैं कि यार मुझे मम्मी पापा मार रहे हैं, कूट रहे हैं कि यार तुझे ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, या फिर आप लड़की हो कि नहीं नहीं तेरी शादी कैसे होगी, ग्रेजुएशन वाला डिग्री कैसे दिखाएंगे घर वालों को, लड़कों को डिग्री कैसे दिखाएंगे कि हमारी लड़की ग्रेजुएट है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या चाहिए, सस्ता वाला सब्जेक्ट। सस्ता मीन्स इजी, ऐसा सब्जेक्ट जो आप ऐसे ही ना पढ़ो फिर भी पास हो जाओ। तो ऐसा सब्जेक्ट कौन सा है? तो ऐसे सब्जेक्ट में इजी सब्जेक्ट में आ जाएगा आपकी sociology. आसान सब्जेक्ट है sociology, आप ऐसे ही पढ़ लोगे ना पास हो जाओगे, मतलब सोसाइटी से रिलेटेड चीजें हैं, काफी इजी सब्जेक्ट है, तो आप ये ले लो बच्चा। एंड आप क्या ले लो, होम साइंस ले लो। अगर आप लड़की हो तो होम साइंस ले लो, लड़के हो तो भी होम साइंस ले सकते हो, इजी है। Political science ले लो, ये भी थोड़ा इजी सब्जेक्ट है। फिजिकल Education ले लो, ये भी इजी सब्जेक्ट है। तो आप कॉम्बिनेशन में जा सकते हो अगर आप sociology, political science, physical education ले लो।
या फिर home science physical education political science ले लो, या होम साइंस sociology एंड आपका फिजिकल Education ले लो। तो इस तरह से कॉम्बिनेशन कर सकते हो, इजी Subjects में आप पास हो जाओगे। ओके, इसके अलावा अगर आप कुछ कॉम्बिनेशन ढूंढना चाहते हो, जानना चाहते हो, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए कि इसके अलावा आप कौन से फील्ड में जाना चाहते हो, उसके लिए कौन सा बेस्ट कॉम्बिनेशन होगा। डेफिनेटली मैं कमेंट में आपके रिप्लाई करना चाहूंगा और अगर जरूरत पड़ी तो नेक्स्ट वीडियो भी आपके लिए लेकर के आऊंगा। तो I hope ये वीडियो तुम्हें समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार इस चैनल पे आए तो एक बार विजिट करके देखिए। अगर आपको लगता है कि सच में ये चैनल आपके लिए वैल्यूएबल है, यहाँ से आपको कुछ सीखने को मिलता है, तो definitely you should subscribe and share to your friends. तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।